मेश रासि नौकरी पेसा जातकों की कुछ नए लोगों से मुलाकाद होगी जो बविश्य के लिए फाइदे मंद होगी व्यापार करने वाले जातकों को अज कुछ यात्रा करनी पड़ सकती हैं कारोबार में तेजी आने से आज आपके मन में प्रसंता का भाव बना रहेगा अज बगवान विश्टू का पुजन करें और पीले रंग का किसी को दान कर दें तो आपका दीन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुबरंग होगा लाल और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 82 प्रतिशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना होगा है विदेश में रहने वाले रिस्तेदारों से कोई सूप समाचार सुनने को मिल सकता है जिससे पारिवारिक वातावर्ण आनंद में रहेगा परी जनों के साथ समय बिताएंगे और कार्यक शेत्र में आपको समान अनुकुलता नहीं मिलेगे फिर भी छोटे छोटे कार्यों में सफलता मिलने से आर्थिक स्थिती मजबूत होगी सेहत में कुछ गिरावटे आ सकती हैं इसलिए 17 रहेगा आज बगवान विष्णु को बेशन के बने लड्डू का प्रसाथ चड़े और किसी नीर्दन व्यत्ति को दन का दान कर दे तो आपका दीन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुप्रेम्ग होगा पीला और बाग्य का मीटर आज आपको नंबर दे रहा है 68 प्रतीशत मध्यम बाग्य आपके साथ बना हुआ है मितुंडासी मितुंडासी वालों को आज पारिवारी खर्चों में कटोती करना आवश्यक होगा अगर ऐसा नहीं किया गया तो आपकी आर्थिक स्थिती पर संकर्ट आ सकता है अगर कोई प्रॉपर्टी खरिदने जा रहे हैं तो उससे लिए जनुरी दस्तावे चांज ले अन्यता बविश्य में नुक्षान हो सकता है आज किसी निर्धन व्यक्ति को दन का दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुब्रंग होगा नारंगी और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है अठत्तर प्रतिशत मध्यम बाग्य आपके साथ बना हुआ है करकरासी करकरासी वालों को आज कारिय व्यवसाय में धनलाब के मौके मिलेंगे सुख सुविदाओं को बढ़ाने के लिए आवश्यक्ता से अधिक दन खर्च करेंगे जिससे आप दन संचय नहीं कर पाएंगे और आपकी आर्थिक स्थिती खराब हो सकती है नौकरी पेसा जातकों के लिए आज का दिन आरामदायक रह सकता है अज नाते वक ओम नमो बगवते वासु देवाये मंत्र का जाब करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुब्रेम्ग होगा हरा और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 86 प्रतीशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है सिहरासी संतान से जुड़ी कोई जानकारी आज आपको मिल सकती है इससे आपको प्रसंता होगी रुको हुए काम पूरे करने होगे अन्यता आने वाले समय में नुक्षान होगा आज के दिन नफा नुक्षान बराबर रहेगा और जिससे दंड प्राप्ती में थोड़ी देरी हो सकती है लेकिन आपका कोई लंबित सौधा था तो वह आज फाइनल हो सकता है जिससे आपकी अपार खुसी चरूर मिलेगी आज चीटियों को आठा डाले और केले के पेड़ की पुजा करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुब्रंग होगा सफेद और वाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है तेरासी प्रतीशत उत्तम वाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्यारासी समस्या आसानी से सुलच जाएगी और मौकरी पेशा जातकों के लिए आज का बोज बढ़ सकता है लेकिन अगर आप मेनत करेंगे तो साम तक सारे काम पूरे कर लेंगे गर का माहोल कुछ तनाव पूर्ण दे सकता है बाए बेहनों की समस्या आसानी से सुलच जाएगी और कार्यक्षित्र के साथ समय निकाल पाएंगे संतान पक्त से आज कोई अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है आज आटे की लोई में चनादा और घूड हल्दी डालकर गाय को खिलाते हैं आपका दीन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुब्रंग होगा आसमानी और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 88 प्रतीशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है तूला रासी नए कारियों में बाग्य अजमा सकते हैं तूला रासी वाले व्यापारी वर्ग आज दैनिक कारियों के साथ-साथ किसी नए कारियों में बाग्य अजमाएंगे जिससे उन्हें सफलता भी मिलेगी कार्यक्षेत्र में कोई भी फ्यासला लेना पड़े तो जल्द बाजी में ना ले अन्यता नुक्षाल हो सकता है वैवा एक जीवन में अगर कोई तनाव चल रहा था तो वह भी आज समाप हो जाएगा आज बगवान विष्णू के मंदिर में चने की दाल और बूड़ पीले कपड़े में बाद कर चड़ाते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुबरंग होगा बादामी और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है तिरानवे प्रतीशत बहुत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है घृस्चिक रासी आज समय निकालने में सफल रहेंगे घृस्चिक रासी वालों के लिए आज का दिन सामाजिक शित्र में तरक्की के नए द्वार खोले गए और जिससे आपके कुछ नए मित्र भी बनेंगे मित्रों के बीच आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी और रास्दितिक मित्र से निकटता और मित्रता बनी रहेगी जरूरत समय पर पूरे होने से घर में सांती बनी रहेगी अज केले के जड़कों पीले कपड़े में बाद कर अगर गले में दारण करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुबरंग होगा मरून और बाग्या का मीटर आपको नमबर दे रहा है एक क्यानवन प्रतिशत उत्तम भाग्या आपके साथ बना हुआ है दनुरासी अपने काम पर ध्यान देंगे और दनुरासी वालों के परिवार में अगर कोई विवाद चल रहा है तो वह आज खत्म हो जाएगा और सब कुछ सामान्य होगा नौक्री पेशा जातकों को सत्रु परिशान करने की हर संबव कोशिश करेंगे इसलिए सत्रक रहें और अपने काम पर ध्यान दें आज केले के पेड की पूजा करें और गरीवों को पिले वस्त्रु एवं बोचन का धान करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुब्रंग होगा के सर्या और बाग्य का मीटर आज नंबर दे रहा है छेहत्तर प्रतीशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर्रासी रोजगार के नए अउसर प्राप्त होंगे और मकर्रासी वालों की लव लाइप में आज कोई उपहार या सम्मान मिल सकता है इससे जीवन में एक नई उर्जा का संचार होगा दामपत्य जीवन में आज कुछ तनाव उत्पन होग सकता है रोजगार की दिशा में प्रयास कर रहे लोगों को रोजगार के नए अउसर प्राप्त होगे शाम का समय दिन की तुल्ना में सांती से बितेगा लेकिन सेहत में बदलाव को लेकर चिंती हो सकते है आज कलाई और घर्दन पर हल्दी का टिका जरूर लगाए सुब्रंग होगा गुलावी और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 93 प्रतीशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बरासी कुम्बरासी वालों को संतान पक्त से खुब सुपसमाचार सुनने को मिल सकता है बड़ी मात्रा में दन की प्राप्ती होने से दन कोश में वृद्धी होगी विद्यार्थियों को सिच्चा के ख्षेत्रों में कुछ अर्चन का सामना करना पड़ेगा महत्वपुन कारियों के लिए दुसरों का सयोग लेने में सफल रहेंगे आज किसी निवद्धन व्यक्ती को दन का दान कर दें तो आपका दीन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुपरम्गा होगा मरुन और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है नब्य प्रतीशत उत्तम बाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन रासी मीन रासी वाले व्यापारी अगर आज कोई डिल फाइनल करते हैं तो उसका पूरा लाव बविश्य में मिलेगा दीन बर जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य मिलता रहेगा लेकिन साम को कामकाज की वजह से ठकान मैसूस हो सकती है आज किसी नीर्धन वेक्ति को खाने पिने की चीजों का दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा सुबरन वहोगा लीला और बाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 78 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है